हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम फिर मौजूद हैं अपनी hero lectro kinza electric cycle के साथ और इसको लिए हुए मुझे पूरे एक साल हो गए। तो एक साल बाद मैं इसका पूरा रिव्यू देने वाला हूँ, इसके पूरे फीचर्स बताने वाला हूँ। और दोस्तों, आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएँ, बेल आइकन भी दबा दें, जिससे आपको अगली वीडियो देखने को मिले। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं इसके टायर से। तो टायर में क्या अंतर आया? तो टायर आप लोग देख सकते हैं अभी भी काफ़ी है, इसमें गोटियाँ इसकी काफ़ी अच्छी हैं और इसका टायर भी कम घिसा हुआ है, जबकि मैंने इसको बहुत चलाया है, कभी कीचड़ में कभी किसी रोड में। तो आप लोग और भी हमारी वीडियो देख सकते हैं, कीचड़ में चलती है, कच्ची सड़कों पे चलती हुई सारी वीडियो मैंने डाल रखी हैं। तो पीछे का टायर जो हमारा घिसा है तो बहुत ज़्यादा तो नहीं घिसा है, अभी है एक साल और लगभग निकल जाएगा इससे मुझे लग रहा है, क्योंकि जिस हिसाब से साइकिल चलती है तो ये एक साल अभी और चलेगा। आइए अब हम दिखाते हैं आगे वाले टायर को। तो आगे वाला टायर भी अभी एक साल से ज़्यादा चलेगा, ये अभी भी लगभग सेवेंटी परसेंट ही सेवेंटी परसेंट है और थर्टी परसेंट ही घिसा हुआ है। तो दोस्तों टायर अभी कामयाब हैं इसके। अब हम अगली बात करते हैं इसके कलर की। तो कलर दोस्तों ये जो है इसका हैंडल का कलर ये सब अभी तो सेम वैसा ही है और बाकी इधर फ्रेम का कलर जो है ये भी सेम है। अभी लगभग कलर बिल्कुल भी कोई कमी नहीं आई है कलर में एक साल के भीतर। और अब बात करते हैं इसके रिंग की। तो रिंग जो है अभी भी बिल्कुल बहुत ही अच्छा है, इसका कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो रिंग भी बेस्ट है, पीछे का भी और आगे का भी दिखाते हैं। आगे भी बहुत ही अच्छा भी है, कोई कमी नहीं आई है इसमें, ना कलर उतरा है ना स्क्रैच आया है। ये देख सकते हैं थोड़ा सा धूल मिट्टी है इस पर, तो इस वजह से गंदा दिख रहा है। और अब बात करते हैं इसके ब्रेक की। तो ब्रेक की गोटियाँ अभी बिल्कुल नहीं घिसी हैं ये, हाँ एक बार चेंज हो चुका है, तो दूसरी बार जो हमने डलवाया था तो अभी वैस अभी तो काफ़ी ये चलेगा, अभी भी ज़्यादा नहीं घिसा हुआ है। तो एक बार हम ब्रेक की गोटियों को चेंज करा चुके हैं। और दोस्तों अब हम दिखाते हैं इसके चैन को। तो चैन आप लोग देख सकते हैं, चैन भी काफ़ी अभी ठीक है, अभी लगभग कोई कमी नहीं आई है इसमें। तो चैन भी अभी काफ़ी चलेगा ये। और दोस्तों अब हम मेन जो बात करते हैं, मेन मेन जो चीज़ें हैं उसकी बात करते हैं। ये है मोटर। तो मोटर अभी कोई कमी नहीं आई है, मोटर भी अच्छा चल रहा है हमारा। और इसके बाद आते हैं सेंसर। तो ये सेंसर भी काफ़ी अच्छा काम कर रहा है हमारा। ये यहाँ पे सेंसर होता है, तो ये भी काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं आई है इसमें। और अब हम बात करते हैं दोस्तों बैटरी की। तो बैटरी इसके भीतर होता है। तो बैटरी हम लोग बता रहे हैं कि एक बार चेंज करा चुका हूँ मैं इसका। कंपनी को मैंने आ, कमी आ गई थी बैटरी में, तो कंपनी को मैंने मेल किया था, कंप्लेंट डाली थी, तो कंपनी ने हमें नई बैटरी भेजी। तो अभी ये चेंज हुआ है कुछ टाइम पहले ही। और अब बात करते हैं हम इसकी। तो ये भी अभी कंट्रोलर बहुत ही अच्छा चल रहा है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं आई है।
अब हम बात करते हैं इसके थ्रॉटल की। तो थ्रॉटल भी काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। तो अभी हम चला कर दिखा देते हैं इसको। यहाँ से ऑन किया हमने और ये रहा थ्रॉटल। तो थ्रॉटल हम यहाँ घुमाएंगे तो ये पीछे पहिया घूमेगा। ये देखिए थ्रॉटल हम घुमा रहे हैं यहाँ, तो पीछे पहिया घूम रहा है, तो थ्रॉटल में कोई कमी नहीं आई है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके एवरेज की। तो एवरेज जो है 20 किलोमीटर से भी ज़्यादा एवरेज आ जाता है जब हमारी बैटरी नई हो तो। फिर पुरानी होती जाती है तो एवरेज डाउन होते जाता है। और दोस्तों ये चार्ज एक बार में तीन घंटे तीन या चार घंटे लेती है फुल चार्जिंग होने में। तो दोस्तों अगर आप लोगों के कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और।